नवस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आनेक विडि़ीफोर न्यूस पर, मैं उप्रकार साहू, आपका स्वागत करता हूँ, आज एक विशेश कारकरम लेकर मैं आपके साथ में बस्तित हुआ हूँ, और इस विशेश कारकरम का जो आज का जो हमारा टॉपिक है, एक ऐसा जो आपके और हमारे बीच ही रहते हैं, मैं इसमें काम करता हूँ, अब यह इसमें वाला जो शब्द है, इत्याश रहते हैं, जैसा हमारा आप जाशना है, लोग बैंकर होते हैं, लोग इंजिनियर हैं, लोग डॉक्तर हैं, लेकिन एक कम्यूनिटी, एक स्ट्टर एक ऐसा 15 से 20 सानों में, जो अपने आपको नेटवर्क मारकेटर कहता है, आज जिस विशे पे हम चर्चा कर रहे हैं, डारेक्ट सेलिंग पंपनी, MLM, नेटवर्क मारकेटिंग, यह एक बहुत बड़ा शब्द हैं, और केंदर की सरकार ने, जिन जिन सरकारों ने इनको हमेशा किया है, जिससे मारकेट में एक ऐसा भ्रम उत्पन हो चुका है, कि क्या वर्टी लेवल मारकेटिंग कंपनियां बंद हो जाएंगी, क्या MLM बंद हो रही है, क्या डारेक्ट सेलिंग कंपनियों को सरकार ने बेहन लगा दिया है, ऐसे बहुत से कोश्चिन्स हैं, जो करोड संतोष पांडे, डॉक्टर संतोष पांडे एक नाशनल मोटिवेटर स्पीकर है, बिजनिस गुरू है, पिछले 15 सानों से इनको MLM और नेट्वर्प मारकेटिंग का अनुभाव है, इन्होंने कई किताबे लिखी हैं, जिनको पढ़कर एक युगा अपने जीवन में MLM में कैसे तरक्षी पाना है, या अपने जीवन में कैसे तरक्षी पाना है, इन सब चीजों को आत्मसार कर सकता है, इन ही सब उतों पे, इन ही सब चर्चाओं पे, जो एक कोहरा जवा हुआ है, इन कोहरे को साफ करने के लिए हमारे भी चातुपस्तित हैं, डॉक्टर संतोष पा जो मतलब मेरी जानकारी में मेरी पीच के बहुत से लोग हैं जो बोल्टे में डालेट सलीम में काम करता है और पिछले तीन दिनों से फेस्बूक हो जितने शोशल मेडिया प्लैटफॉर्म है हमारे पास उनने एक मेसेज वायरल हो रहा है कि MLM बंद हो रहा है डालेट सलीम ब बहुत सारे वायरल होने हैं तो इतनी सब निशेवर्शन पर चर्चा करने के लिए हमने आपको याद किया है थैंक यू बहुत-बहुत आभार सर आपका और आपने जो आज मुद्दा उठाया है जो कॉंसेप्ट जो सब्जेक्ट आपने लिया है डिरेक्ट सेलिंग के नहीं है और कुछ भी चीज जब नहीं आती है मार्केट के अंदर तो उनको वह उठा करके कुछ भी बोलते हैं और हमारे देश में सबसे बड़ा जो चैलेंज है कोई भी चीज देखकर के सोसल मीडिया के थ्रू लोग दिख भरमित हो जाते हैं परिशान हो जाते हैं और ड लगातार लगे हुए थे सरकार से की आप जरूर इसके उपर कोई न कोई गाइडलाइन लाइए चुकि इंडस्री इतनी बड़ी है इतना बड़ा इंडस्री है लाखों लोगों को रोजगार मिला हुए अगर मैं बात करू हिंदुस्तान के अंदर तो करोड़ों ऐसे पारे में सूच रहे हैं तो अगर मैं बात करूं रिसेंटली अगर बात की जाए कोविड 19 की तो कोविड 90 में ही जब पूरे दुनिया के सारे बिजनस डिस्टर रखे थे उथल पुथल मचा हुआ था मार्केट में लोग परिशान थे सारे बिजनस हाउस बन थे उस टाइम पे भी बाइस सो हजार करोड का टर्णोवर डरेक्स जार पांसो करोड का टर्णोवर डरेक्स सलिंग इंडस्ट्री ने किया तो बैसिकली इन सारी चीजों को देख करके यह आज से नहीं पिछले 10-15 सालों से यह इंडस्री बूम पे है लगातार बूम कर रही है और यह सिर कोई भी नई चीज आती है या वर्डवाइट कोई भी नई चीज आती है तो उसके कई स्टेप होते हैं पहले स्टेप में स्ट्रगल करना पड़ता है उसको फिर थोड़ा सा कुछ अच्छे लोग आते हैं थर्ड स्टेप में बहुत सारी उथल पुथल होती है लोग परश बजबगार खतम हो जाएगा एक computer जो है वो सैकड़ो लोगों की नोगरी खा जाएगा लेकिन आज मैं आपको बताना चाहता हूं सारे viewers को बताना चाहता हूं कर दिया जाएं तो सारी नोगरी खतम होजाएगा तो यह यह तो अधीus चाहीं पर जब लोगों की जरुवष्त ती चुछि बहुत सारे ऐसा लोग थे जिनको यही नहीं पता था किस कंप्पनी में काम करें कौन सी कंप नहीं है क्या करना चिए तो जो भ्रहाय है वो मैं थोड़ा सा follow करना पड़ेगा government basically pyramid scheme को बंद करने की बात कर रही है और आज से नहीं day first से government इसके favor में नहीं है कि pyramid scheme जो है जो पूंजी scheme है basically यह 100% illegal है और government इसके favor में नहीं है और क्यों हो गलत चीज़ के favor में कभी भी government होती नहीं consumer के फायदे की बात customer के फायदे की बात government चाहती है तो जो यह नया guideline आया है जो नय rules and regulations केंदर सरकार लेके आई है वो customer के benefit के लिए लेके आई है और ना ही कोई किसी भी guideline में ऐसा नहीं लिखा है कि network marketing company बलकि network marketing के लिए guideline लाई है MLM के लिए guideline लेके आई है MLM को और direct service को आप बिलकुल सब्सक्राइब समय के साथ business करने के model change हो जाते हैं आपको बहुत अच्छे तरीके से पदा होगा कि एक जवाना था जब राधा मल मिठा मल एंटसंस के नाम से business होता था पहले राधा मल करते थे फिर उनके बेटे मिठा मल होते थे फिर मिठा मल के बेटे एंटसंस होता था राइट तो कई पीडियां बिजनस करते थे बिजनस का model change हुआ लोगों ने देखा तो फिर बिजनस का नया model आया फ्रेंचाइजी बना बनाया कर चुकी होती है राइट अब इसके बाट थर्ड जो जनरेशन आया वो डिरेक्ट सेल का आया जैसे आप अभी आप सोचल मीडिया में देखते होंगे Amazon आया राइट आज Amazon ने पूरे दुनिया के मार्केट को बदल के रख दिया इंड या तो प्रडक को बनाती है या किसी से बनवाती है और द्रेक्ट के सब्सक्राइब वाल सकते हैं जिस को हम नेटवोक मार्केटिंग भी बूल सकते हैं कि नेटवोक मार्केटिंग भी भोलते हैं या मेलें मी लोग बोलते हैं बेसिकली सरकार ने 2016 में गाइडलाइन लेके आई थी कि ये रूल्स एंड रेगुलेशन्स होंगे कि कमपनी पूंजी स्कीम नहीं कर सकती पिरामिड स्कीम जैसा की बच्पन में आपने सुना होगा जब आप 10-15 साल पहले बहुत सारी कमपनी जाती थी कोई भी कमपनी कुछ भी लेकर के आजाती थी और उसको वो मार्केट में नेटवर्क मार्केटिंग के थूरू बेस्ती थी आप आजाईए आपने दो लोगो को लाईए फिर वो दो लोगो को जाब अपलाओगे तो आपका प्रोड़क्ट फ्री हो जाएगा या ऐसा भी होता था कि आप आएंगे दो लोगो को लाएंगे फिर वो दो को जब लाएंगे तो आपको कमीशन मिलेगा तो बैसिकली गौर्ड़मेंट ता कहना है कि इस पिरामिड स्कीम है ये पोजी स्कीम है इसके उपर गौर्ड़मेंट 2016 पे गाइडलाइन लाई थी कि आपकी मेनुफैक्टरिंग होनी चाहिए आपके प्रोड़क्ट की क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए और गौर्ड़मेंट ने कहा कि जो भी कंपनी डेटवक माकेटिंग में काम कर रही है उसको हमारे यहां रजिस्टर्ड होना पड़ेगा और अपने क्या प्लेटफर्म बना रखा है क्या पेमेंट देने का तरीका है कैसे कमिशन बाटेंगे क्या प्रोड़क्ट होगा यह सारी इंफॉर्मिशन गवर्मेंट के पास होना चाहिए गाइडलाइन 2016 में गवर्मेंट लेके आई थी अभी 2021 अभी गवर्मेंट 28 तारीक को दिशंबर के यह नया गाइडलाइन लेके आई केंदर सरकार कि क्या क्या चीजें होंगी तो आप एक इथिकल लीगल जन्वन नेट्वोक मांकेटिंग कंपनी के क्रेटिगरी में पहले लोग बेचा करते थे आपको पता होगा कि लोग बताते थे कि मैं इस कंपनी में जुड़ा और इस कंपनी में जुड़ने के बाद मेरे को मारूती मिली कोई बुलता था एंबैसर मिली कोई बुलता था मर्सेटीज मिली कोई बुलता था जगवार मिली वो कॉंसेट बेशते थे प्रोड़क्ट के बारे में नहीं बताते थे कि कोई guideline नहीं था government कोई इस पर interfere नहीं कर रही थी तो customer basically जो गरीब लोग होते हैं या middle class के लोग होते हैं या mature लोग भी होते हैं किसी ना किसी रिस्तेदार के थूर किसी ना किसी guideline लेकर आई है वह गौर्मेंट की guideline यह है कि आपको product की costing रखना है वह value for money रखना है कि जो product की costing actual में हैं वही होनी चाहिए हाई नहीं होनी चाहिए और आप किसी को अपनी success बता करके किसी को अपनी गाड़ी अपनी lifestyle दिखा करके अगर आप किसी को बरगलाते हैं या किसी को motivate करते हैं company को join करने के लिए या आप किसी को member बनाने के बदले commission देते हैं जैसा कि पहले होता था कि आप x व्यक्ति को जोड़ी आप y व्यक्ति को जोड़ते हैं दो लोग को जोड़ते हैं तो आपको गौर्मेंट बन कर रही है गौर्मेंट इसके फेवर में नहीं थी गौर्मेंट का कहना है कि जो आप कस्टमर को product दे रहे हैं उसका पैसा लिजे और अगर वो product उसको संतुष्ट नहीं है उस product से अगर वो satisfied नहीं है उस product से तो उस product को उसके पास return करने की भी policy होनी चाहिए यह company के अंदर यह guideline होने चाहिए क्योंकि तुरू digital आप कर रहे हो तो customer के favor के लिए customer के security के लिए customer के hit के लिए basically 2021 का जो guideline नहीं है ने फॉक मारकेटिंग का वो customer के अबॉलिश कर दी जाएगे यह 100% पॉंजी स्कीम को government 100% illegal मानती है पिरामिड स्कीम को 100% illegal मानती है और कोई वी व्यक्ति या कोई भी डिरेक्ट selling company अगर ऐसा करते पाया गया तो उसके खिलाब government action लेगी डॉक्टर साब मेरे कोई बहिया आता है बुलता है यह company अच्छी है वो company अच्छी है कोई दोस्त आकर बुलता है मैं कर रहा हूं यार देख मैं कितना पैसा कमा लिया मतलब एक mentality develop करते है एक psychology develop करके उनको जोइन करा लिया जाता है तो आप एक चनल के माध्याम साब जनकारी हमको देजिए हमाई दाश्टा को कहन सी company join करें कि कौन सी company join ना करें इसको कैसे decide करें बहुत चाई कोश्चन आपने किया सर बैसिकली कौन सी company करें कौन सी लिए ना करें यह तो देखिए आपके उपर है आपको choose करना है यह आपका decision है कौन सा product आपके काम का है हंड़ेट परसेंट जितनी भी direct selling company है या तो वो product बेच रही है या तो वो कोई ऐसा subject है concept है जिसमें package है या education है कुछ तो ऐसी चीज़े बेच रही है अब government कह रही है जो product बेच रही है company उन company को हमारे अंदर registered होना होगा अपना number लेना होगा अपनी information अपने product अपने business plan अपने commission distribution का system सब कुछ हमें submit करना होगा तो जैसे हम कोई भी चीज market से खरीते हैं Google से खरीते हैं Amazon से खरीते हैं कहीं से भी खरीते हैं सबसे पहले आप क्य चेक करते हैं को endorsement कर रहा है तो आप लेते हैं या उसकी rating चेक करते हैं उसके बारे में देखते हैं लोगे reviews देखते हैं research करते हैं तो as it is आपको firstly आपको उस company के बारे में चेक करना है उसकी website में चेक करिए हर state government के पास अभी submit करने का system आ चुका है उस company की information लीजिए YouTube से सर् करिए और आपका दिमाग जो कहता है कि यस जो मैंने पैसा दिया उसके बदले यह product मुझे मिल रहा value for money product है तो आप बिलकुल उस company को join कर सकते हैं कोई भी company सही या गलत नहीं होती कई बार क्या होता है कि company सही होती है लेकिन आपका जो leader होता है जो आपका senior होता है जो आपका तरीके से काम करना चाहती है लेकिन जो उसका leader होता है वो जब गलत कर देता है तो लोग पूरा का पूरा स्रे जो है उस company को दे देते हैं जबकि बात company की नहीं होती बात leader की होती है तो यह आपको चूज करना है कि जिस company को मैं पैसा दे रहा हूं वो जो मुझे product दे रही है अगर वो value for money है तो it's good अगर आपको संतुष्टी नहीं लगती कि मैं जो पैसा दे रहा हूं उसके बदले मुझे product नहीं मिल रहा तो बट नेचुरल सी बात है आपको उसको ज्वाइन ही नहीं करना चाहिए चुकि जिसमें आप खुद ही संतुष्ट नहीं है तो आप आग इसा बोलता है तो MLM क्या वाकई था ना बड़ा स्कूप है क्या MLM हर आदमी को सकस्स दे सकता है बिल्कुल सही बात आपने कहीं कि हवाई चपपल पहन कर क्या तो यह बिल्कुल सच है मैं अगर अपनी खुद की बात करूं तो जब मैंने स्टार्ट किया था 2009 में इस इंड मैं लखानी के चपते तो मैं लखानी के चप्पल को पहन करके पैदल साइकिल में घूम करके और नेटवक मांकिटिंग डिरेग्स बॉप मैं बोलता हूँ देखे जुमला बनाने वाले हवा में बातों उडाने वाले बहुत मिलेंगे लेकिन सबसे बड़ी चीज जो डिरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री के जो मुझे अच्छा लगता है वह यह कि इस इंडस्ट्री में आने के बाद बंदा बीमड़ी मर्सेटी जगवार के बारे में सोच तो पाता है बोल तो पाता है अगर एक लड़का सिख्छा करवी में नौकरी करता है या कहीं पर डॉक्टर की पेशा में जाता है दुनिया किसी पेशा में जाता है तो पहले दिन वह मर्सेटीज बीमड़ी जगवार के बारे में बोलने की बात तो बहुत सब्सक्राइब दूर सोच भी नहीं पाता वहीं पे जब बंदा डरेक्ट सिरिंग इंडस्ट्री में आता है तो वह आते साथ ही 2 साल 3 साल 4 साल के बाद यह सपना देखना सुरू कर देता है कि यह समय भी एक definitely हर आदमी कामयाब नहीं होता चाहिए वो medical का profession हो engineering का profession हो या business हो हर विक्ति तो कामयाब नहीं होता जो system को follow करता है जो rules को follow करता है जो regulations को follow करता है जो अपने senior के दोरा बताई गई बातों को follow करता है और proper frankly I'm saying to all of you आपके सारे दर्सकों से अगर मैं खुल के बोलना चाहूं तो जो प्रॉपर learning करता है basically जो learn करेगा वही इस industry में करता है जो learn नहीं करता वह इस industry में नहीं करता यह बात इस industry की नहीं है यह दुनिया के सारी industry में कि आपने बहुत सारे लोगों को देखा होगा कि doctor है medicine का उसके उपर एक लगा हुआ है थपा है कि यह doctor है लेकिन उसके क्लिनिक पे कोई भी मरीज नहीं वहीं पर दूसरा एक doctor है जिसकी clinic में तीन दिन चार दिन पांस दिन एक के दो-दो अपते पहले आपको appointment लेना पड़ता है ऐसा क्यों है क्योंकि उसकी learning strong है उसकी learning strong है तो उसकी earning automatic strong हो रही है वहीं पर आप किसी वकालत profession में जाएंगे तो एक वकील ऐसा है जो दो टाइम की सायद उसको earning करने में खाने के लिए उसको दिक्कत होती है और वहीं पर एक किल ऐसा भी है जो लाखों और क्रोड़ों रुपए कमा रहा होता है तो इस आल about learning जो लीडर या जो व्यक्ति जो ड्रेक्षिलर learning करता है इंडस्टी के बारे में जानता है इंडस्टी के बारे में समझता है वह आगे बढ़ता जाता है जो लर्न नहीं करता वह इंडस्टी से बाहर हो जाता है और ऐसे ही लोग फिट डरेक्षिलिंग इंडस्टी को बदनाम करते हैं तो अब आपके इस साफ करना चाहेंगे क्या बोलना चाहेंगे हमारे दर्शकों से और नेट्रोक मार्केटर से डिरेक्टली सर जैसे मैं बात करूं जैसा कि आपने सवाल किया कि क्या ये इंडस्टी मार्केट को बूम पे लेके जाएगी डिरेक्षिलिंग इंडस्टी गाइडलाइन या कंपनीज बंद हो जाएंगे देखिए जब कोई भी नए रूल्स एंड रेगुलेशन्स आते हैं तो लोगों में थोड़ा सा हड़कंप होना जायज है क्योंकि पिछले 22 से 23 साल से इंडस्टी बिदा रूल बिना रेगुलेशन्स के चल रही थी कोई गौर्रमेंट का इंटर फेयर नहीं था लेकिन मैं आपको बता दूं यह हिंदुस्तान की या वर्ड की पहली एक ऐसी इंडस्टी है जो हंड्रेट परसेंट हंड्रेट परसेंट इतिकल और लीगल काम करती है जैसे एक भी रुपए का बिल अगर कोई प्रोड़क्ट खरीता है तो कोई भी कच्चे का काम नहीं है उसका बकाइदा बिल करता है जी स्टी कटती है जी स्टी गौर्उर्मेंट को हर महीने जमा होती है और ये सिर्फ मैं किसी पट्रिकुलर एक कंपनी की बात नहीं कर रहा हूं हिंदूस्तान में जितनी भी डिरेक्ट सेलिंग एंड गैम और अब इसपर उसको कंपनी के साथ ब्लस पॉइंट है कि जो भी परशेंट एक भी कच्चे का काम नहीं है एक भी कैस का काम नहीं है 100% ethical 100% genuine काम है अब सवाल यह आता है कि इंडस्ट्री गाइड लाइन के बाद बूम करेगी की नहीं करेगी 100% सर कोई भी इंडस्ट्री जब गौर्रमेंट के अंडर टेकन आ जाती है गौर्रमेंट उसको अपना लेती है जैसे लाइसी में जब तक इंडस्ट्री की अगर बात की जाए तो मार्केट बहुत छोटा सा था जब आया तो इंडस्ट्री बूम हो गई आज बहुत सारे यूथ जो है बहुत सारे यंडस्टर जो हैं बहुत सारे लोग पढ़े लिखे मैक्चे ओं लोग आज इंस्वरेंस सेक्टर में अपना केरियर बना रहे हैं लोग जानते थे लाइसी ऑफ इंडिया था तो राइड या तो मतलब यह नहीं था फिर भी अलाइसी थी राइट अब जब आई-डी आ गया उसके रूल्स और रिगुलेशन तो आज इंटायर इंडस्ट्री को लोगों ने इज़्जत से देखना शुरू किया और विदेशों की बड़ी-बड़ी कंपनी इंडिया में आ करके अपने आपको इ पहले जब तक रीरा नहीं था तो जो लोग रील स्टीप में काम करते थे तो वह बोलते थे ये दलाल का रहसे के निगाह से नहीं देखते थे लेकिन जैसे ही रहा आया जैसे ही ग our जिंजा कसा गौर्मेंट ने सिस्टम को टाइट किया आज आप देखें लोग रियल इस्टेट प्रोफेशनल बोलने लगें अपने आपको कि मैं रियल इस्टेट में काम करता हूं और बताने में बड़ा कि मैं एक ब्रोफेशनल बोलते थे कि मैं डिरेक्टस लिंग प्रोफेशनल हूँ जैसे मैं लिवां ब्राउट से नेट्ड्रट परेटर हूं तो मुझे आपको एक आम आदमी को opportunity दे के उसके career को बढ़ा कर सकता हूं उसके career को sit कर सकता हूं उसकी जिन्दगी में एक नई संभावनाएं दे सकता हूं तो मुझे बढ़ा proud feel होता है कि मैं direct selling का part हूं सेम जैसे ही यह guideline अब आया तो guideline आने के बाद हर network marketing करने वाले व्यक्ति को confidence आजाएगा और वो अपने आपको confidence से बोल सकता है कि मैं हाँ जी मैं direct selling का का करता हूं network marketing का काम करता हूं और अब government इसके फेवर पर आचुके आपका कहना है कि डारेक्ट मार्केटर जो था आप उसको एक अस्तित्त मिलेगा उसको एक जगह मिलेगी और उसको एक पहचान मिलेगी क्योंकि अभी तक अभी तक क्या था राइट अभी तक क्या था कि कोई guideline नहीं थी तो कहीं न कहीं हर network marketing company या हर network marketing का leader कहीं न कहीं डरा हुआ था कि कब क्या हो जाएगा कोई rules नहीं थे अब क्या है government ने एक platform बना दिया एक rules बना दिया कि इन regulations को अगर आप follow करते हो तो आप ethical और genuine network marketing company हो और अगर आप इन regulations को follow नहीं करते हो तो आप legal हो तो simple सी बात है जो genuine company होगी जो ethical company होगी और आज भी हिंदुस्ताने बहुत सारी ऐसी company है जो genuine काम कर रही है हाँ problem उन company को होगी जो company बोलती थी तो कुछ मत कर फिर भी तुझे पैसा मिलेगा आज तुई member बन जा दो लोगों को बना फिर वो दो-दो को बनाएगा फिर वो दो-दो को बनाएगा बिना कुछ किये पैसा आता रहेगा basically जो pyramid scheme करती थी जिसको boundary बोलते हैं जिसको हम company को कहीं न कहीं दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है government guideline आने के बाद या तो उनको अपने आपको rectify करना पड़ेगा rules regulations आने के बाद या तो उनको system से बंद होना पड़ेगा तो डॉक्टर संतोष पांडे जी आपके इसाब से आप network marketer को एक पहशान मिलेगी आप उसके लिए नियम आ चुका है जैसे real estate insurance agent या और कोई भी profession रहता है उसके लिए rules and regulation आ चुका है तो इनके लिए network marketing के लिए भी आप एक नियम आ गया है definitely sir और जहां तक आपका कहना है और और भी बड़े बड़े जो leaders है ठीक है उनका भी कहना था कि अब इस industry में भूम आएगी है definitely sir तो आपकी इन तमाम जानकारियों को हम अपने दर्सकों तक पहुचा रहे हैं बहुत-बहुत धन्यवाद आपका आपका अपने अपने किम्ति सर्वें दिया थैंक यू सर आपके भी चैनल बहुत congratulations और आप ऐसे ही लोगों को अपने दर्सकों को सही information देते हैं चुकि न्यूस का कामी है सही चीजों को सही लोगों तक पहुचा रहा है तो बहुत-बहुत धन्यवाद आपका और आपके चैनल का थैंकियो sir बहुत-बहुत धन्यवाद यह थे डॉक्टर संतोष पांडे हम इन सब का खंडन करते हुए सरकार का केंद्र सरकार का स्वागत किया उन्होंने और अपने करोणों तर्शकों तक और उनका खुद का इतना बड़ा fan following है डॉक्टर संतेश पांडे पिछले 15 साल से इस इंड़स्ट्री में काम कर रहे हैं उन्होंने कई किताबी लिखी है ज इसको बुपेज सरकार आज कैसे भी लोगों का हक उनको वापस कर रही है इसी पीच में अगर इस प्रकार का ब्रम कहीं पैदा हो जाता है मार्केट में कि MLM ये डारेक्ट सेलिंग कपनी भी बंद हो रही है तो इससे भी एक ब्रम और एक पैनिक सिच्वेशन पैदा हो सकत है और आने 24 के दर्शकों को भी मैं बताना चाहूंगा कि डारेक्ट सेलिंग, MLM, नेटवर्क मार्केटिंग अब एक प्रफेशन की तरह है लोग इसमें इन्वाल्व हो रहे हैं नीती आयोप का भी रिपोर्ट है कि आने वाले चार से पास सालों बाद ये पचास से साथ है करोड़ का विवसाय करेगा सरकार एक-एक आदमी को रोजगार नहीं दे सकती लेकिन जो मार्केट में रोजगार के अवसर हैं हमें उन्हें अपनाना चाहिए है रोजगार सिप गोवर्मेंट के जिनमेदारी नहीं है जहां तक मेरा परसनली मानना है वो सकता है कई लोग म मार्केट में अविलिबल है और थोड़े से परिश्रम से, थोड़े से बहनत से अगर आप वहां तक पहुंच सकते हैं, अपने बुद्धी, अपने विवेक और अपने धहर का इस्तमाल करते वज़े के सक्सेस्फुल आत्मी बन सकते हैं, तो हमें उस उपरचनिटी को आपका, आप प्लीज आगे खबरों के लिए जुड़े रहे हैं, आने 24 न्यूस के साथ, हमारे फेस्बूक, यूटूब, प्विटर, इंस्टा, सभी के लिंक्स आपको नीचे दिख जाएंगे, प्लीज इसको फॉलो कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंड क किजिएगा, किसी भी प्रकार के सुधार के लिए आप मुझे परस्नली टैक कर सकते हैं, आप मुझे परस्नली ट्वीट कर सकते हैं, बहुत-बहुत धन्यवाद आपका, नमस्कार.